नमस्कार साथियों, Railway Ki Pathshala पर आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम RRB NTPC भर्ती 2024 के ऊपर बात करेंगे और इसमें यह देखेंगे कि RRB NTPC की जो भर्ती है उसमें लेटेस्ट Syllabus क्या है इस बार 2024 के अंदर। Exam Pattern में इस बार काफ़ी बदलाव यहाँ पर हुआ है, तो क्या यहाँ पर बदलाव हुआ है, किस किस Post पर टाइपिंग टेस्ट होगा, किस किस Post पर Psycho Test यहाँ पर होने वाला है, तो चलिए सब कुछ देखते हैं इस वीडियो में। और आपसे रिक्वेस्ट है, आप हमारे इस यूट्यूब चैनल पर नए हैं और रेलवे भर्ती की तैयारी कर रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। और दोस्तों आप भी RRB NTPC 2024 की तैयारी कर रहे हैं तो इसके लिए आपको प्रीवियस क्वेश्चन पेपर की अच्छे से प्रैक्टिस करनी है। इसके लिए देखिए रिसेंटली जो 2019 में ntpc की भर्ती आई थी उसके प्रीवियस क्वेश्चन पेपर आप ये किरण पब्लिकेशन तरफ से आने वाली बुक से कवर कर सकते हैं। इसमें टीसीएस पैटर्न पे जो भी क्वेश्चन पूछे गए थे वो आपको सारे के सारे शिफ्ट वाइज मिल जाएंगे। इसी प्रकार अगर आप सिर्फ जीके के लिए बुक यहाँ पर ले रहे हो तो जीके और साइंस के लिए ये वाली बुक ले सकते हैं, जिसमें रेलवे में जो प्रीवियस क्वेश्चन पेपर है सारे के सारे इसमें कवर हो जाएंगे। रीजनिंग के लिए और मैथमेटिक्स के लिए ये वाली बुक ले सकते हैं, जिसमें चैप्टर वाइज और टाइप वाइज जो भी प्रीवियस क्वेश्चन पेपर है उनको यहाँ पर कवर किया है। और यहाँ पर सत्ताईस हज़ार प्लस फैक्ट के साथ आने वाली जीके की ये बुक बहुत इंपॉर्टेंट रहेगी आपके लिए, क्योंकि इसमें उन्नीस सौ बानवे से लेकर 2022 तक जो भी गवर्नमेंट एग्जाम हुई है रेलवे अंदर, उनके सारे के सारे इसमें जीके के प्रश्न मिल जाएंगे। सारी जो बुक है ntpc के लिए बहुत ही शानदार है, आपको आपके नियर बाई बुक स्टोर से मिल जाएंगी या वीडियो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहां से भी आप ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए हमने ऑफिशियल नोटिफिकेशन खोल रखा है RRB NTPC भर्ती 2024 का। और इसमें देखिए जैसे आप यहाँ पर फॉर्म ऑनलाइन करेंगे उसके बाद आपका सबसे पहले सीबीटी वन यहाँ पर लिया जाएगा, जिसे हम फर्स्ट स्टेज सीबीटी बोलेंगे। उसके बाद सेकंड स्टेज सीबीटी लिया जाएगा यानी कि सीबीटी टू। कुछ Post होगी जहां पर टाइपिंग टेस्ट लिया जाएगा और कुछ Post होगी जहां पर साइकोलॉजी टेस्ट, जिसे हम कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट यहां पर बोलते हैं। इसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, मेडिकल होगा और फिर आपको आपको ट्रेनिंग में यहाँ पर भेज दिया जाएगा और ट्रेनिंग के बाद यहाँ पर आपका ज्वाइनिंग यहाँ पर हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए सबसे पहले बात करते हैं जो सीबीटी वन होने वाला है, फर्स्ट पेपर जो आपका होने वाला है उसकी। तो पहला जो पेपर होने वाला है इसमें आपके सौ नंबर का पेपर होगा। इसके लिए आपको डेढ़ घंटा यानी कि नब्बे मिनट मिलेंगे। इसमें देखिए Syllabus के अंदर क्या क्या आने वाला है। चालीस नंबर की जीके आने वाली है, तीस नंबर की मैथमेटिक्स आने वाली है और तीस नंबर की जनरल इंटेलिजेंट एंड रीजनिंग आने वाली है। तो टोटल आपका सौ नंबर का पेपर हो गया, पेपर हो गया। अगर आप ऐसे पीडब्ल्यूबीडी कैंडिडेट हैं जो स्क्राइब की मदद लेते हैं तो उनको एक सौ बीस मिनट यानी कि दो घंटे एग्जाम के लिए यहाँ पर मिलेगा। यहाँ पर देखिए नेगेटिव मार्किंग यहाँ पर रहने वाली है और अगर आप कोई भी क्वेश्चन गलत करते हैं तो वन थर्ड नेगेटिव आपकी मार्किंग यहाँ पर होने वाली है, यानी कि एक बटा तीन नंबर आपका कटेगा।
और यहाँ पर देखिए जैसे आपका सी बी टी वन होता है, सी बी टी वन होने के बाद आपका सी बी टी टू यहाँ पर शेड्यूल किया जाएगा। और सी बी टी वन का Syllabus आप यहाँ पर देखिए, सी बी टी वन के अंदर मैथमेटिक्स जो आएगा, मैथमेटिक्स के अंदर आप देख सकते हैं ये आपके टॉपिक हैं जिनसे प्रश्न यहाँ पर पूछे जाएंगे। ये आपके जनरल इंटेलिजेंट एंड रीजनिंग है जिनसे ये टॉपिक हैं जिनसे आपके प्रश्न पूछे जाएंगे। और ये आपका जीके का Syllabus है जिससे आपके जीके का Syllabus यहाँ पर कवर होगा। मिनिमम जो मार्क्स रखे गए कट ऑफ के लिए वो यूआर के लिए चालीस परसेंट है, ई डब्ल्यू एस के लिए चालीस परसेंट है, ओबीसी और एससी के लिए थर्टी थर्टी परसेंट है और एसटी के लिए पच्चीस परसेंट यहाँ पर रखा गया है। इसके बाद आपका होगा C B T two. C B T two में क्या होगा, पंद्रह गुना कैंडिडेट को यहाँ पर लिया जाएगा जितनी भी वैकेंसी है उनका, ठीक है। तो फिलहाल जो भर्ती आने वाली है यहाँ पर ग्रेजुएट की जो है वो आठ हज़ार के आसपास है, तो पंद्रह को आप आठ से मल्टीप्लाई कर सकते हैं, तो पंद्रह आठ एक सौ बीस यानी कि एक लाख बीस हज़ार कैंडिडेट को यहाँ पर सी बी टी टू के लिए क्वालिफाई किया जाएगा। सी बी टी टू आपका मेंस एग्जाम होगा और उसी से आपकी फाइनल कट ऑफ बनेगी और उसी से आपके जो मेरिट यहाँ पर प्रिपेयर होगी फाइनल सिलेक्शन के लिए, ठीक है। बदलाव क्या हुआ है, पहले यहाँ पर बीस गुना कैंडिडेट लिए जाते थे, लेकिन अब यहाँ पर जो है पंद्रह गुना कैंडिडेट ही यहाँ पर लिए जाएंगे, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। बात करें इसके Syllabus की, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं Exam Pattern. यहाँ पर देखिए जो आपका सी बी टी टू होगा उस वो आपका एक सौ बीस नंबर का होने वाला है, जिसमें पचास नंबर की जीके आएगी जो कि बहुत बड़ी मेजर है, पैंतीस नंबर की मैथमेटिक्स और पैंतीस नंबर की जनरल इंटेलिजेंट एंड रीजनिंग आने वाली है। इसमें भी आपको सेम नब्बे मिनट मिलेंगे, लेकिन प्रश्न एक सौ बीस आएंगे जो सी बी टी वन में सौ थे। Syllabus लगभग सेम है, जहां पर आप देखेंगे वन थर्ड नेगेटिव मार्किंग होने वाली है। मैथमेटिक्स के अंदर ये टॉपिक है जिनसे प्रश्न पूछे जाएंगे, जनरल इंटेलिजेंट एंड रीजनिंग में ये टॉपिक है जिनसे आपके प्रश्न पूछे जाएंगे, और जी के जो है जी के अंदर ये टॉपिक है जिनसे आपके प्रश्न पूछे जाएंगे। ये मिनिमम मार्क्स रखे गए हैं जो यहाँ पर इतने ज़्यादा आपको लाने पड़ेंगे, लेकिन आपको पता है कट ऑफ जो है बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर जाएगी क्योंकि वैकेंसी बहुत कम है। इसके बाद देखिए नॉर्मलाइजेशन होगा, क्योंकि एक से ज़्यादा शिफ्टों में एग्जाम होगी तो नॉर्मलाइजेशन यहाँ पर होने वाला है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए बात करते हैं किस किस Post पर Psycho Test होगा और किस किस Post पर आपके टाइपिंग टेस्ट यहाँ पर होने वाला है। तो यहाँ पर थोड़ा सा आते हैं नीचे और यहाँ पर देखिए ये बता रखा है टाइपिंग टेस्ट और Psycho Test के बारे में, यहाँ पर आप देख सकते हैं, समरी आप देख सकते हैं। तो देखिए अभी देखिए पांच भर्ती निकाली गई है ग्रेजुएट लेवल पर। तो सबसे पहले बात करें गुड्स ट्रेन मैनेजर की, तो गुड्स ट्रेन मैनेजर जो है इसमें आपका सिर्फ सी बी टी वन और सी बी टी टू लगेगा, कोई टाइपिंग टेस्ट नहीं है और कोई साइकोलॉजी टेस्ट आपको नहीं देना पड़ेगा। बात करें सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट, तो देखिए पीछे को नाम वहाँ पर ऐड हो रहा है टाइपिस्ट, तो समझिएगा टाइपिंग होगी। इसी प्रकार आप देखिए junior account assistant cum typist, इसका मतलब इसमें भी टाइपिंग होगी। तो दो ऐसी Post हैं, सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट और junior account assistant cum typist, जहां पर दोस्तों आपका टाइपिंग टेस्ट होने वाला है। तो दो ये Post है जिनके अंदर टाइपिंग टेस्ट होगा। टाइपिंग टेस्ट के अंदर देखिए क्या किया जाएगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं टाइपिंग टेस्ट के अंदर बताया गया है। यहाँ पर देखिए टाइपिंग टेस्ट जो होगा इसमें देखिए आपको टाइपिंग जो करनी पड़ेगी, 30 वर्ड पर मिनट करनी पड़ेगी इंग्लिश के अंदर और 25 वर्ड पर मिनट करनी पड़ेगी यहाँ पर हिंदी के अंदर। यानी कि दोस्तों एक प्रकार से बोलेंगे कि तो ठीक ठाक टाइपिंग है, यानी कि कोई हार्ड टाइपिंग नहीं होगी और कोई ईजी भी नहीं है, ठीक ठाक टाइपिंग आप इसको यहाँ पर बोल सकते हैं। और टाइपिंग के बारे में डिटेल से आपको यहाँ पर ये बता रखा है, ठीक है, कि टाइपिंग आपकी कैसे कैसे यहाँ पर होने वाली है। आगे दोस्तों बात करते हैं यहाँ पर आपका साइकोलॉजी टेस्ट के बारे में। तो यहाँ पर देखिए एक पोस्ट है कैटेगरी नंबर चार की, जहाँ पर आपके chief commercial cum ticket supervisor की पोस्ट है। तो इसमें आप देखेंगे तो दोस्तों इसके अंदर आपका कोई टाइपिंग नहीं है और कोई आपका साइकोलॉजी टेस्ट नहीं है। लेकिन स्टेशन मास्टर की जो पोस्ट है इसके अंदर आपका कंप्यूटर बेस एप्टीट्यूड टेस्ट आपका होगा, यानी कि आपका साइकोलॉजी टेस्ट यहाँ पर होने वाला है। तो अब आप समझ गए कि दो पोस्ट ऐसी हैं जहाँ पर आपका कुछ भी नहीं है, ना साइको टेस्ट है ना ही आपका टाइपिंग टेस्ट। कौन कौन सी? गुड्स गार्ड और आपके chief commercial cum ticket supervisor. दो पोस्ट ऐसी है जहाँ पर आपका टाइपिंग टेस्ट होगा। कौन कौन सी? सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट और junior clerk cum junior account assistant cum typist. एक पोस्ट है जहाँ पर आपका Psycho Test होने वाला है, जो आपकी क्या है, स्टेशन मास्टर की है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। और बात करें यहाँ पर जो Psycho Test होने वाला है, ठीक है, उसके बारे में, तो Psycho Test जो होगा सी बी टी टू होगा, उसके बाद यहाँ पर शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा। और ये अभी देखिए सिर्फ स्टेशन मास्टर कैटेगरी के लिए यहाँ पर होने वाला है। इसमें क्या होगा, जितनी भी सीट हैं स्टेशन मास्टर कैटेगरी की, यहाँ पर देखिए स्टेशन मास्टर के लिए होगा, तो जितनी भी यहाँ पर पोस्ट है स्टेशन मास्टर की, उनके आठ गुना कैंडिडेट को यहाँ पर लिया जाएगा, ठीक है। यहाँ पर लिखा है देखिए आठ गुना कैंडिडेट को यहाँ पर शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा साइकोलॉजी टेस्ट के लिए। और इसमें क्या होता है, अलग अलग आपके आपके बैटरी टेस्ट यहाँ पर होने वाले हैं। और जो भी यहाँ पर बैटरी टेस्ट होंगे उसके अंदर आपको मिनिमम 42 मार्क्स लाना जरूरी यहाँ पर रहेगा। और इसमें आप देखेंगे तो आपका जो फाइनल मेरिट जब भी बनेगी तो आप आपका जो सी बी टी टू है, एक तरफ आपका होगा सी बी टी टू, एक तरफ होगा Psycho Test जिसे बोलेंगे सी बी ए टी। तो फाइनल जो मेरिट बनेगी वो दोस्तों कैसे बनेगी, आपका जो भी सी बी टी टू होगा उसके सत्तर परसेंट मार्क्स यहाँ पर ऐड होंगे और जो Psycho Test होगा उसके तीस परसेंट मार्क्स यहाँ पर ऐड होंगे। इस प्रकार आपकी जो फाइनल मेरिट यहाँ पर प्रिपेयर की जाएगी, यहाँ पर आप देख सकते हैं बता भी रखा है, the station master merit list will be drawn only the amongst of the candidate qualifying in C B T and seventy percent weightage of second stage C B T and thirty percent weightage of marks obtain in C B T, ठीक है। तो थर्टी परसेंट मार्क आपका साइकोलॉजी टेस्ट के लिए और सत्तर परसेंट आपका सी बी ए टी जो एग्जाम होगा उसके यहाँ पर ऐड किए जाएंगे और उस हिसाब से आपकी फाइनल मेरिट यहाँ पर प्रिपेयर कर दी जाएगी। तो दोस्तों ये ये था आपके RRB NTPC में किस किस Post पर टाइपिंग टेस्ट होने वाली है, किस किस Post पर साइकोलॉजी टेस्ट होने वाला है, Syllabus क्या है, Exam Pattern क्या है, और बुक भी हम, हमने आपको सजेस्ट कर दी है जो दोस्तों आप ऑनलाइन ऑर्डर भी कर सकते हैं। इसके अलावा आपको ntpc भर्ती के में किसी प्रकार का डाउट है आप दोस्तों कमेंट कीजिए, जल्द ही यहाँ पर एक एक करके जो भी आपके डाउट्स हैं सबके ऊपर हम वीडियो बनाएंगे। तो जो भी आपके डाउट्स हैं आप दोस्तों कमेंट कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए आप, आपके सभी दोस्तों के साथ जो रेलवे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। बाकी मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद।